हालो फ्रेंड्स ओर एक नावड़ेब आप लोग का स्वागत है मैं आज आपको सुल्तान आजलान साकब 2022 की एक अपडेट खबर देने वाला हूँ क्योंकि ये पहले 16 नवेंबर से 25 नवेंबर तक इस इवेंट होने वाला था लेकिन कल एक बड़ी घोषना किया गया है जिसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी है क्योंकि आप लोग ख़क कि प्रेमी है तो कल की जो गोषना की गई है इस बार ये जो टाइमिंग है वो टाइमिंग में बदलाव लाया गया है और ये इवेंट अब 1 नवेंबर से 10 नवेंबर तक चलने वाला है इसके साथ सुल्तान आजलांसा कप की जो इस इवेंट होने वाला है इस बार छे टीम हिस्सा लेंगे जिसके बारे में सुचना दिया गया है इस बार जो छे टीम म्याज खेलने के लिए मेदान में उत्रे वो है पाकिस्तान, मालेसिया, जापान, साउथ कोरिया, इजिप्ट और कोरिया हकी टीम ये इवेंट इस बार मालेसिया की इपो में खेला जाएगा और ये आजलांसा हकी स्टाडियम में म्याज होने वाला है तो अब तक जितना भी आजलांसा कप हुआ है उसमें से सबसे ज़्यादा अस्ट्रेलिया 10 बार टाइटल हसल किया है इंडिया 5 बा पकिस्तान और साउथ कोरिया 3-3 बार टाइटल हसल किया है तो इस बार आजलांसा कप 2022 कौन सा टिम टाइटल जितेगा उसके बारे में नीचे कमेंट करके हमें बताना